बिसमिल्लाइब रुखमानुर्ण रुखेम अब जो डेरिवेशन में करने जा रहे हूँ वो सिंबल परंडॉलम किये है यह भी एक्जाम के लिहाज से एहम डेरिवेशन होती है exam में ये question कहता है मैंने बड़ा short form में लिख दिया वो कहता है proof करें कि जो motion of simple pendulum है वो हमारे पस क्या है SHM है simple harmonic motion है तो simple pendulum की motion को हमने SHM proof करना है तो देखिए हम इसको कैसे proof करेंगे सबसे पहले तो इसकी diagram को हम समझ लेते हैं हमने किया कि यह है कि हमारे पास एक support है उस support के साथ हमने एक string को hang कर दिया और इस string के साथ हमने क्या किया एक mask को attach कर दिया अब मैंने क्या किया कि मैं इसको displace कर रहा हूँ तो मैं जब इसको displace करके यहां पर लेकर आता हूँ इस mask को और कितना displace करता हूँ कि यह जो angle बनाता है यह angle कितना है theta ठीक है अच्छा यह बात याद रखिएगा यह technically एहम बात है is derivation के लिए और intermediate के एसाब से कि यह जो angle है यह बहुत कम है यह याद रखिएगा और आप जब practical perform करते हैं तो हम आप कोई समझाते हैं कि आपने जो displace करना है किसी simple बहुत मामूली amplitude के लिए करना है तो यह theta के value बहुत कम है इसको अपने जहन में रखिएगा ठीक है और यह जो spherical जो हमने mass attach किया हुए इसके mass को हम M से represent कर देते हैं कि यह M है यहाँ पर जो इस वक जहाँ पर यह mean position है इसको मैं A से mark कर देता हूँ और जितना मैंने displace किया इस position को मैं B से mark कर देता हूँ ठीक है यह बास समझ में आ रही होगे मेरे खाल ऐसान सी बात है जब भी किसी body को हमने hang किया होता है तो straight downward बिल्टकुL straight नीचे की जाने जो force act कर रही होती है उसे हम weight कहते हैं लेकिन चुक्छा मैं अभी अपने book की terminology यूज कर रहा हूँ तो हम इसको gravitational force करेंगे weight is a gravitational force जिससे कोई भी object जमीन की तरफ जो है वो attract हो रहा होता है तो यह जो FG है जिसको मैं FG से mark कर रहा हूँ obvious सी बात है कि यह FG जो है यह किसके बराबर है यह body के weight के बराबर है जो कि क्या होगा mg होगा लेकिन for the time being इसको मैं gravitational force ही कह रहा हूँ ठीक है तो यह force कहां एक कर रही है यह downward act कर रही है जहां से हम किसी चीज को suspend करते है towards the point of suspension जो force act कर रही होती है उसे हम कहते है tension ठीक है यह यह बास समझ में आ रही है so there are two forces acting on this simple pendulum एक जो है वो उसका weight है gravitational force is straight downward act कर रहा है और दूसर टेंशन है जो कि towards the point of suspension है अब जहां से जहां तक हम इसको लेकर गए है यह जो displacement है इस displacement को हम represent कर रहे है x से कि यह कितना है x है right यह बास समझ में आ रही है so this displacement is x तो मैं x को यह arrow आग होता जा रहा है increase होता जा रहा है ठीक है यह बास समझ में आ रही होगी अचा अब दो forces act कर रही है एक tension act कर रही है और एक fg act कर रही है तो जब हम दो forces act कर रही है और इसको हम release करेंगे तो यह किस तरफ आएगा क्या यह वापिस back to the mean position नहीं आएगा obviously बात है mean position की तरफ एक arrow लगाते हैं और हम कहते हैं कि यह वो force है जिसे हम कह रहे हैं कि net force कौन सी force है net force so there are two forces acting on the body एक force जो है जो बाड़ी पे act कर रही है वो कौन सी force है वो है fg right और दूसरी कौन सी force act कर रही है वो है tension तो दोनों forces का जो sum है वो किस के बराबर है वो हमारे पास net force के बराबर है मेरे खाल यह बास समझ में आ रही होगी तो vector के साब से हम बात करें तो यह दो forces हैं जो के इस net force को develop कर रही है और यह net force body को कहां लेकर आ रही है back to the mean position लेकर आ रही है अच्छा अब यह जो gravity की force है इसके दो component है जो के यहाँ पर लग रहे है जो पहला component है वो क्या है वो बिल को straight downward है और दूसरा इस तरफ है यह दो component है ठीक है अच्छा यह जो component है fg का इस तरफ वाला जो component है इसको हम कहते है parallel component यानि यह जो fg है यह fg जो है has two components दो components है इसके और वो दो component कौन कौन से है एक हमारे पास कहलाता है fg का यह 11 नहीं लिख रहा है यह parallel का सिंबल है parallel component होता है और एक हमारे पास fg का perpendicular component है अब parallel component कौन सा है हमारे पास जो के street इस तरफ tension के opposite direction में act कर रहा है तो इसको हम अब क्या लिखेंगे जारसी बात है अगर यहान पे theta है और यह fg है तो angle के साथ वाला जो component होता है वो हमेशे cause होता है और angle के opposite जो component होता है मदर मैं यह कहना चाहरा हूं कि इसके angle के हमेशा opposite जो भी ratio होती है वो हमेशा sine theta होती है और angle के साथ जो ratio होती है वो हमेशा क्या होती है cause होती है तो यह वाला जो component है यह हमारे पस बन जाएगा F G cos theta और यह वाला जो component है यह हमारे पस बन जाएगा F G sin theta जिसको further मैंसे लिख सकता हूँ FG जो के मैंने बताया भी है आपको के body के weight के बराबर है तो मैं इस FG को लिख सकता हूँ M G cos theta और इसको मैं लिख सकता हूँ M G sin theta मेरे खाल असान किसम की बात है समझ में आ रही होगी तो vector के लिहाज से जो सम है वो net force है और इसमें जो gravitational force है जो weight है उसके दो component बन रही है अचा डाइग्राम में देखें clearly एक बात नजर आ रही है और वो डाइग्राम में ये बात नजर आ रही कि tension जो है वो इसको उपर की जानिब खेंच रहे ठीक है और उसके opposite direction में ये वाली force है cos वाली force है जो नीचे खेंच रही है ना तो tension इसको खेंच के उपर की जानिब ले जा सकता है और ना ये cos theta वाली force जो है इसको खेंच के नीचे की जानिब ला सकती है तो ये दोनों आपस में क्या हो गई है ये दोनों आपस में and they cancel out each other और यह दोने एक दिसे को क्या कर देती है cancel कर देती है इसका मतलब क्या हुआ कि वो कौन सी force है जो के body को वापिस लेकर आ रही है कहाँ पर mean position की तरफ ठीक है यह नजर आ रहा होगा मेरे खाले तो अब वो कौन सी force है जो के body को कहा लेकर आ रही है mean position की तरफ लेकर आ रही है तो वो force हमारे पास diagram में देखे हैं तो कौन सी force है यह sin theta वाली force है यानि यह जो fg sin theta है this is the only force जो के body को कहा लेकर आ रही है इसकी arrow देख रहे है वापिस लेकर आ रही है mean position की तरफ तो mean पुज़िंगी तरह जो लाने वाली force है वो fg sin theta है और मैंने आपसे पहले कहा था कि अगर दो forces लग रही है tension और fg लग रहा है तो उन दोनों का some net force है तो net force क्या कर रहा है वापिस लेकर आ रहा है तो net force basically किसके इकल हुआ? fg sin theta के clearly तो अब हम ये बोलेंगे कि ये जो हमारा net force है यानि अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो ये जो ये हमने equation लिखी थी अगर आप चाहें तो मैं इसको कर लेता हूँ equation number one तो मैं इसको ऐसे भी आपको समझा सकता हूँ कि so equation number one implies that हम इस तरीके से भी बात कर सकते है कि जो f net है हमारे पास उसमें fg हमारे पास क्या है? fg हमारे पास है mg cos theta plus mg sin theta और साथ में क्या है? tension है, ठीक है? ऐसे ये ना? कि ये जो fg जो है मेरे पास इसको मैंने लिखा हुआ है mg cos theta, mg sin theta और ये जो mg cos theta और t है ये तो दोनों आपस में equal है जो कि मैंने यहाँ पर आपको बता है कि equal है तो दोनों आपको क्या कर दिया cancel, equal है और direction oppositively cancel हो रहा है ठीक है, keep in your mind कि एक उपर की जानब खेंच रहा है और ये नीचे की जानब इसको खेंच रहा है अच्छा, अब इसका मतलब है कि जो मेरे पास net force है वो मेरे पास किसके एक बाल आगया, sin theta अब force का formula का है Newton, हमेंने, Newton ने मैं बताया तो second law है कि जब भी force होगा तो that will always be equal to ma तो force होता है हमारे पास ma और ये हमारे पास है mg sin theta सही है? ये बस वह में आ रही है अब यहाँ पर technical बात यह कि मैं यहाँ पर negative sign लगा रहा हूँ यह negative sign में क्यों लगा रहा हूँ? यह negative sign मैं इसलिए लगा रहा हूँ कि यह जो acceleration है यह acceleration जिस acceleration से तस्वीर में दें कि जिस acceleration से यह body move कर रही है, वो acceleration body को कहा लेकरा रही? mean position की तरफ हर वो motion जो कि towards the center, towards the mean position होती है always represented by a negative sign ठीक है? यह याद रखीगा तो मैं आपे लिख देता हूँ कि negative sign means कि जो acceleration है वो towards कहां पर है? mean position है towards mean position अगरीड यह पास वंज़ आ रही है? ठीक है अब इसमें यह M से M क्या कर सकते हैं? कैंसल कर सकते हैं तो मेरे पास a किसके equal आ गया minus g sin theta के अच्छा अब मैंने आपको बिल्कुल शुरू में यह बार बताई थी कि यह जो angle है यह बहुत कम है हम बहुत कम amplitude देते हैं तो for small angle यह small angle approximation है कहलाती है for small angle of theta यह जो small angle है मेरे पास यह बहुत कम होता है तो sin theta approximately equal हो जाता है theta के यानि कितनी angle के लिए less than five degrees के लिए याद रखिएगा five degree यह उसे कम के लिए हमेशा sin theta theta के equal होता है तो मेरी जो equation है वो कुछ इस किसम की बन गई के मैं लिखूँगा a is equals to minus g और 7 में मैं क्या लिख रहा हूँ theta लिख रहा हूँ ठीक है यह बास समझ में आ रही है अचा अब इसको हम क्या कर देते हैं इसको मैं नाम देता हूँ अचा अब इस मौके पर हमें theta की value चाहिए कि theta क्या होगा देखिए यह जो theta है इसको chapter number 4 में हम क्या पढ़के आया थे इस theta को हम पढ़के आया थे angular displacement याद रखीगा यह theta के angular displacement हमने equation पढ़ई है s equal होता है r theta के यह mathematics में पढ़ते हैं physics में पढ़ते है इसमें s arc length क्या लाता है r radius है और theta के है हमारे पास angular displacement तो अगर मैं theta की value निकालता हूँ तो मुझे s को r से divide करना पढ़एगा agreed अब s के arc length क्या है diagram में आ जाएं तो angle के सामने यह जो curve हिस है arc length यह क्या है मैंने काता है कितना displacement कवर कर रहा है x तो जो arc length है वो मेरे पास हो गया x और radius क्या है तो radius क्या है इस wire की length तो चाहिए length आप यहां पर l लिख दीजिए या length यहां पर l लिख दीजिए दो एक ही बात है क्योंकि radius हमेशा same रहता है तो जो हमारे पास radius है वो हमारे पास क्या है l मेरे खाले असानी समझ में आगया होगा कि radius if this x is your arc length and this theta is your angular displacement then from this point to the body this distance is called the radius यह radius हमारे पास कहलाता है तो हमारे पास theta किसके बरापर होगा x upon l के बरापर होगा जो मैं equation number 2 के अंदर put करने जा रहा हूं so equation number 2 implies that equation number 2 में इसको input करते है तो हमारे पास जो a है that is equals to minus g और theta की जगा पे आज़ेगा x upon l तो next step में मैं इसको कह कर रहा हूं minus g upon l into x लिख रहा हूं क्या मैं ऐसे लिख सकता हूं बिलकुत ठीक बात है देखिए जो l है इसको g के निचे लिख दिया साथ में x को अलग करके लिए अब मुझे बिताईए during the motion of the simple pendulum क्या gravity change होगी बिलकुल नहीं चेंज होगी gravity remains constant क्या length of the string जिस तार से मैंने simple pendulum को बांदा हूए क्या ये तार की length change होगी वो भी constant रहेगी वो भी change होने वाली चीज नहीं है तो इसका मतलब ये हुआ कि मैं इसको next step मैं ऐसे लिख सकता हूँ कि a equal है minus constant into x के तो g upon l पूरा किसके बराबर आगया constant के बराबर x के अब अगर मैं क्या करता हूँ इस constant को खतम कर देता हूँ तो मुझे इस is equal to भी खतम करना पड़ेगा तो मैं a proportional minus x लिख रहा हूँ अगर आपने मैंने पहरा lecture सुना हूँ chapter number 8 का तो मैंने वहाँ से आपसे कहा था कि अगर कभी हमें प्रूफ करना हो कि motion shm है तो हमें ये relation बना के दिखानी होती है जो कि मैंने बना दिये तो इसका मतलब है कि ये बात प्रूफ हो गई hence it is proved कि जो motion of these simple pendulum है वो क्या है shm है simple harmonic motion है thank you so much